अलीगढ़ के बरला क्षेत्र के गांव गाजीपुर में युवक की हत्या उसी के दोस्त ने की थी। बताया जा रहा है कि मृतक ने चोरी का झूठा आरोप लगाने पर दोस्त को नौकरी से निकलवाया था। इसी खुन्नस में एक अन्य युवक के साथ मिलकर उसी के दोस्त ने लोहे की रॉड सिर पर मारकर अपने ही दोस्त की हत्या कर दी। पुलिस ने दोस्त विशाल और उसके साथी विवेक को जेल भेज दिया है। फिलहाल पुलिस की कार्रवाई से आपको बता दें कि मृतक के परिजन संतुष्ट नहीं हैं। उनका कहना है कि हत्या में और भी लोग शामिल हैं। पुलिस ने गलत कहानी बताई है। इसे लेकर मृतक के परिवार वाले एटा सांसद राजू भैया के साथ बुधवार को एसएसपी कार्यालय भी पहुंचे। एसएसपी के आश्वासन पर लौटे एसएसपी देहात शुभम पटेल ने बताया कि 1 नवंबर को बरला के गांव गाजीपुर के जंगल में 18 वर्षीय नीरज का शव मिला था। नीरज 29 अक्टूबर से गायब था। 1 नवंबर को शिनाख्त होने पर बड़े भाई मोहित ने अज्ञात में मुकदमा दर्ज कराया था। पुलिस की जांच में सामने आया कि नीरज गुरुग्राम की कंपनी में नौकरी करता था। वहां काम करने वाले दो दोस्तों पर दादू की पुलिस को शक हुआ और मंगलवार को पुलिस ने विशाल और उसके दोस्त विवेक को गिरफ्तार कर लिया। पूछताछ में विशाल ने बताया कि नोएडा की एक कंपनी में नीरज के साथ काम करता था। कंपनी में चोरी हुई थी, जिसमें नीरज ने मालिक और पुलिस के सामने मुझ पर चोरी का आरोप लगा दिया था। वह जेल जाने से बच गया था। इसके बाद दोनों को नौकरी से निकाल दिया गया। विशाल के मुताबिक नीरज ने उसे मरवाने के लिए लोग बुलाए थे। दोनों कमरे में साथ रहते थे। वहां से बीस हजार रुपये का मोबाइल फोन भी चोरी हुआ था। विशाल को नीरज पर ही चोरी का शक था। इन सबको लेकर विशाल नीरज से रंजिश मानने लगा। 29 अक्टूबर को विशाल ने दोस्त विवेक को बुलाया और दोनों ने नीरज को वन विभाग का जंगल देखने के बहाने गांव के बाहर बुलाया। वहां नीरज के साथ बियर पी, नशा होने पर लोहे की रॉड सिर में मार दी, जिससे नीरज की मौके पर ही हत्या हो गई और हत्या के बाद नीरज का मोबाइल ले गए और शव को छिपा दिया। पुलिस ने रॉड और नीरज का मोबाइल फिलहाल बरामद कर लिया है और आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है।